Hi, this is Dr.Jhanak Saklecha. आज हम बात करेंगे hypotension के बारे में। hypotension क्या होता है, इसके causes और symptoms क्या रहते हैं और इसे हम treat कैसे कर सकते हैं। सो, स्टार्ट करते हैं। Hypotension means low blood pressure. हमारी बॉडी में ब्लड प्रेशर दिन में कई बार चेंज होता है। लाइक like अगर आप काफ़ी लंबे समय से बैठे हुए हैं और सडनली स्टैंडिंग पोजीशन में आ जाते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर ड्रॉप हो जाता है, और या फिर आप अगर लाइंग पोजीशन में हैं तो भी आपका ब्लड प्रेशर कम हो जाता है। अगर ब्लड प्रेशर कम है पर आपको कोई symptom नहीं है तो हमें चिंतित होने की इतनी ज़रूरत नहीं है। पर अगर आपको symptoms मिल रहे हैं like blurred vision, confusion, dizziness, fainting, fatigue, feeling thirsty, inability to concentrate, nausea, sweating etcetera, ऐसा कुछ भी आपको मिल रहा है तो आपको उसको treat करने की ज़रूरत है। देखिए, नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है 120/80 एम एम एच जी। अगर ब्लड प्रेशर 90/60 से लो आ रहा है तो इस कंडीशन को hypotension कहते हैं। चलिए अब जानेंगे कि low blood pressure होने के क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं। Low blood pressure होने के कई रीजंस हो सकते हैं, जैसे dehydration, blood loss, anaemia, pregnancy, trauma या हेड इंजरी हो गई हो तो, ऑर्थोस्टेटिक hypotension, डायबिटीज़ और low blood sugar, hypothyroidism, parathyroid disease, heart problem और सेप्टिक शॉक। ये तो हुई symptoms की बात। अब जानेंगे हम टॉप थ्री टिप्स जिससे हम low blood pressure को कंट्रोल कर सकते हैं। Tip number one, diet management. Low blood pressure और हाई ब्लड प्रेशर दोनों में ही डाइट की बहुत इंपॉर्टेंस है। आपका अगर ब्लड प्रेशर लो है तो आप अपने सॉल्ट इंटेक का प्रॉपर ध्यान रखिए। जूसेस, सूप्स ये सब अपनी डाइट में ऐड कीजिए। बॉडी को डिहाइड्रेट मत होने दीजिए, क्योंकि अगर बॉडी डिहाइड्रेट रहेगी तो भी आपका ब्लड प्रेशर लो रहेगा। इसलिए ten to twelve glasses of water per day आपको लेना है। आप चाहें तो कॉफ़ी भी ले सकते हैं जो टेम्प्ररी आपका ब्लड प्रेशर रेज करने में हेल्प करेगी। इसके अलावा विटामिन बी ट्वेल्व बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारी बॉडी में, क्योंकि विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी से अनीमिया होगा and which result in low blood pressure. इसलिए ध्यान रखिए कि आपकी डाइट में vitamin B twelve rich food add करें, like eggs, dairy products etcetera. Food that are highly rich in carbohydrates वो आपको अवॉइड करना है, क्योंकि कार्ब क्विकली डाइजेस्ट हो जाते हैं दूसरे फूड के कंपैरिजन में, which lead to low blood pressure. इसके अलावा आपको आपका मील टाइम प्लान करना है। थोड़ी थोड़ी देर में थोड़ा थोड़ा खाना खाएं, एक साथ खाना ना खाएं। लास्टली अल्कोहल तो टोटली अवॉइड करना है।
तो ये थी tip number one. Next tip number two है pay attention to your body positions and movements. हम अपने डेली रूटीन्स में भी थोड़े से चेंजेस करके ब्लड प्रेशर कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे अगर आपको ऑर्थोस्टेटिक hypotension है तो आप ज़्यादा देर खड़े रहना अवॉइड कीजिए। नेक्स्ट, अगर आप रेस्ट कर रहे हैं तो सडनली स्टैंडिंग पोजीशन में मत आइए, पहले थोड़ी देर बैठिए, फिर थोड़ी सी डीप ब्रीथ कीजिए, देन आप स्टैंडिंग पोजीशन में आए। इसके अलावा क्रॉस लेग मत बैठिए, आप चाहें तो कंप्रेशन स्टॉकिंग्स भी यूज़ कर सकते हैं। Tip number three, get your blood sugar and thyroid checked. Diabetes और high blood sugar may lead to low blood pressure and on the other hand hypothyroidism can also lead to low blood pressure. इसलिए अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके टेस्ट करवाएं। इसके अलावा अगर आपकी कोई मेडिकेशन चल रही है तो आपको और आपको डाउट है कि शायद उससे आपका ब्लड प्रेशर लो हो रहा है तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। आई होप ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, be healthy and safe. Thank you so much.